हेलो फ्रेंड्स, Day 8 के संगीत व लोक संगीत के क्वेश्चन स्टार्ट है। क्वेश्चन फर्स्ट है, कच्ची घोड़ी नृत्य के समय बजाया जाने वाला वाद्य यंत्र है, तो इसका राइट आंसर होगा सी झांझ। और कच्ची घोड़ी जो है वो व्यावसायिक नृत्य है और शेखावाटी क्षेत्र में फेमस है। ठीक है, तो ये सारी बातें आपको याद रखनी है। क्वेश्चन सेकंड है, कथक का सबसे प्राचीन घराना है, तो जहाँ पर कथक को आज भी कथक के नाम से जिस घराने को जाना जाता है वो है जयपुर का। ए इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, कि जयपुर जो है वो कथक का सबसे प्राचीन घराना है। और इसके अलावा जो कथक है उसके बारे में भी थोड़ा आप याद कर लेना। क्वेश्चन थर्ड है, रागमाला और राग मंजरी संगत संगीत ग्रंथों के रचयिता है, तो रागमाला ग्रंथ जो संगीत ग्रंथ है वो भी किसने लिखा ये भी पूछा जाता है, और राग मंजरी संगीत ग्रंथ किसने लिखा ये भी पूछा जाता है, और दोनों का ही आंसर एक ही है, पुंडरीक विट्ठल। सी इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस राजा ने संगीतज्ञ व विद्वानों के दरबार में आश्रय दिया जिसे गंधर्व बाईसी कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा ए सवाई प्रताप सिंह, यानी कि सवाई प्रताप सिंह को गंधर्व बाईसी कहा जाता है। और इनके कवि थे देवर्षि वज्रपाल, जिन्होंने गोविंद सागर संगीत सागर ग्रंथ लिखा था। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें याद कर लेना। क्वेश्चन फाइव है, गणगौर के अवसर पर नृत्य के साथ गाए जाने वाला घूमर लोकगीत को मारवाड़ क्षेत्र में क्या कहते हैं? तो लोकगीत जो घूमर है उसको मारवाड़ क्षेत्र में लूर कहते हैं। सी इसका राइट आंसर होगा। और इसके अलावा अब आपके कितने क्वेश्चंस इसमें बन जाते हैं। गणगौर के अवसर पर जो नृत्य किया जाता है वो घूमर कहलाता है और घूमर को मारवाड़ के क्षेत्र में लूर कहते हैं। क्वेश्चन सिक्स है, मृदंग वाद्य यंत्र है। देखो अपने डे फर्स्ट की जो वीडियो है शायद उसमें ही मैंने आपको बताया था, मृदंग जो है वो एक ढोलक जैसा होता है। ठीक है, तो मृदंग सुशीर वाद्य यंत्र तो हो नहीं सकता, सुशीर हवा से होता है, तत् तार वाला होता है, तो अवनद्ध वाद्य यंत्र है। सी इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूमल लोकगीत किस क्षेत्र की राजकुमारी के जीवन पर आधारित है? जैसलमेर की राजकुमारी थी मूमल, जिनके जिनके ऊपर ये मूमल लोकगीत लिखा गया था या गाया जाता है तब से ही, तो जैसलमेर का बहुत फेमस है। बी इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन एट, रूपायन संस्थान बोरुंदा जोधपुर की स्थापना कब हुई थी? ये क्वेश्चन तो आपसे पहले पूछा गया था कि रूपायन संस्थान बोरुंदा कहाँ पे, जोधपुर में, और की स्थापना की गई थी 1960 में। डी इसका राइट आंसर होगा। और लोक संगीत को, लोक वाद्य यंत्रों को, इनको, इनकी पहचान को बनाए रखने के लिए इस संस्था की स्थापना की गई थी। क्वेश्चन नाइन है, राजपूताने का वह प्रसिद्ध लोकगीत जिसमें ऊंट के श्रृंगार का वर्णन मिलता है।
ऊँट के श्रृंगार का वर्णन मिलता है गोरबंद में, आंसर सी राइट होगा, ठीक है। तो और ये किसका है आपसे पूछा जाए तो राजपूताने का प्रसिद्ध लोकगीत है गोरबंद, ठीक है, और ये ऊँट के श्रृंगार को रेफरेंस करता है। क्वेश्चन टेन है, राजस्थान का एकमात्र ऐसा लोकवाद्य है जिसकी डोटी में तनाव के लिए पखावज की तरह लकड़ी के गुटके डाले जाते हैं, ठीक है। तो लकड़ी के गुटके किसमें डाले जाते हैं? रावलों की मादल में, यानी कि बी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो आज के भी टेन क्वेश्चंस कंप्लीट हुए और आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब जरूर करना। आज अपने एट्टी क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं और जल्दी से ही अपन कल परसों डेली हम ट्वेंटी ट्वेंटी डाल के डेढ़ सौ क्वेश्चन कंप्लीट कर लेंगे और इससे बाहर मुझे नहीं लगता कुछ आने वाला है, तो इनको अच्छे से याद कर लेना और थैंक यू.